नमस्कार, UFT LIVE में आपके साथ मैं हूं सिमरन कौर। बसन्त पंचमी पर पूजनीय सरस्वती का दर्शन सूरत शब्द योग की साधना से आपको हो जाएगा। जिस देवता का दर्शन होता है उसके समान ताकत आ जाती है। मूर्ति पूजा या कैलेंडर में छपे फोटो से विशेष लाभ नहीं होता, इसलिए जड़ में फंसने की बजाय चेतन से चेतन की पूजा करो। जीते जी देवी देवताओं के दर्शन करने, ताकत हासिल करने और ऊपर के लोगों में जाने, मुक्ति मोक्ष प्राप्त करने का रास्ता नामदान बताने वाले, आदि से अंत तक का सारा भेद जानने वाले इस समय के परम संत समर्थ सदगुरु बाबा उमाकांत जी महाराज ने बसन्त पंचमी पर 5 फरवरी 2022 को उज्जैन आश्रम में दिए व यूट्यूब चैनल जय गुरुदेव यूकेएम पर प्रसारित लाइव सत्संग में बताया कि बसन्त पंचमी पर जिन सरस्वती का जन्मदिन मनाते हैं, जिनकी यहाँ मूर्ति, फोटो या कैलेंडर लगे हुए हैं, वो ये जड़ सरस्वती नहीं है, वो चेतन सरस्वती हैं और वे लिंग शरीर में रहती हैं। आप लोग स्थूल शरीर में रहते हो। लिंग लोक में दृष्टि भोग से बच्चे पैदा होते हैं, तो ऐसे ही सरस्वती पैदा हुई। ब्रह्मा विष्णु महेश सृष्टि के रचयिता, चलाने वाले और संहार करने वाले हैं। ये आध्या और ईश्वर काल भगवान के पुत्र हैं। ये सरस्वती ब्रह्मा की पुत्री मानी गई। ये ब्रह्मा के साथ बराबर लगी रहती हैं, ब्रह्मा की आवाज़ को सुनती हैं। इनके एक हाथ में माला लिए हुए हैं। यह भी संकेत देती हैं कि भाई भजन करोगे तो उद्धार होगा, नहीं तो फंस जाओगे। माला जपना सबके लिए जरूरी होता है। मूर्ति पूजा या कैलेंडर में छपे फोटो जड़ चीजों से कोई विशेष लाभ नहीं मिलता। कर्मों के पर्दे जमा होने से दिखाई नहीं देता। साधना में प्राणों को खींचने पर इंद्रिय चक्र पर सरस्वती का दर्शन होता है और वाणी में शक्ति आ जाती है। देखने वालों ने मूर्ति बनाकर इशारा किया। पुरानी कठिन साधना से अति सरल सूरत शब्द योग की साधना से आज भी आपको सरस्वती के दर्शन हो सकते हैं।
या रा ला भा मा, ये अक्षर निकल यहाँ से निकलते हैं, ये प्रकट हुए हैं। यही अक्षर बाद में शब्द बन जाते हैं जब इकट्ठा हो जाते हैं तो इस तरह की शक्ति आ जाती है। यानी समझो कि वाणी में शक्ति आ जाती है, ताकत आ जाती है। जो चार दल छः दल कमल पर यानी इनका सरस्वती का दर्शन कर लेता है। दर्शन किया लोगों ने, देवी देवताओं का जब दर्शन हुआ तो पत्थर काट करके यानी बना दिया इनका फोटो कि हम चले जाएंगे। मालूम था लोगों को कि मृतलोक है, शरीर छूटेगा, हम चले जाएंगे, तो पत्थरों पर यानी समझो कि काट करके बना दिया। अब धीरे धीरे यानी जब विकास होता गया तो लोग उन्हीं पत्थरों को काट करके मूर्तियां बना दिए। पहले तो ऐसे खुदाई कर देते थे शुरू में, उसके बाद मूर्तियां बनाने लग गए। फिर यानी और ज़्यादा खोज हुई तो संगमरमर की मूर्ति लोगों ने बनाना शुरू किया। फिर आप समझो प्लास्टिक की मूर्ति और ये सब मूर्तियां लोगों ने बनाना शुरू कर दिया।
आदमी भी उसी रूप में बन करके बैठने लग गए, नाटक नौटंकी होने लग गया, जश्न लोग मनाने लग गए, तो उनका फ़ोटो खींच लिया गया और फिर लोग उन्हीं की पूजा यानी समझो करके और सरस्वती को खुश कर लेते हैं। लेकिन ऐसे समझो कि पूरा लाभ लोगों को नहीं मिल पाता है। वो क्रिया जो थी पहले की, यानी ये योग करने की, कुंडलिनियों को जगाने की, वो क्रिया अब लोग कर नहीं पाते हैं। बहुत से लोग बताते भी नहीं, जानते भी नहीं हैं, और वो थोड़ा कठिन भी है, हर कोई उसको कर भी नहीं सकता है। तो यानी समझो कि सही लाभ लोगों को नहीं मिल पाता है। अब आपको मैं बताया कि जो कर्म है ये लोगों के ख़राब होते गए, जैसे जैसे परिवर्तन होता गया, युग बदलता गया, कर्म लोगों के ख़राब होते गए और कर्म जो बुरे हुए वो सब जमा हो गए, इकट्ठा हो गए। अब वो कर्म अगर नहीं जलेंगे तो समझो कि ज्ञान लोगों को जो होना चाहिए वो नहीं हो पाएगा। तो कर्म कैसे जलेंगे, कर्मों की धुलाई कैसे होगी कि जब इससे आगे बढ़ेंगे। तो एक चीज़ आपको और बता दें कि नीचे से साधना जो करते हैं, चक्रों का भेदन और ये जो करते हैं, या तो उनको दर्शन होता है, अब या तो सुर शब्द योग की साधना जो आप लोगों को, बहुत से लोगों को गुरु महाराज ने बताया, या गुरु महाराज के जाने के बाद यानी आपको बताया गया, जब उसको करोगे तब इनका दर्शन हो जाएगा। और जिनकी जो भी शक्ति मिलनी है इन देवताओं की, वो आप सब लोगों के अंदर आ जाएगी।